दुनिया के किसी भी मुहज़्ज़ब माशरे के अंदर जहाँ पर थोड़ी बहुत भी डेमोक्रेसी हो तो वहाँ पर पीसफुल प्रोटेस्ट उस माशरे का एक बुनियादी राइट होता है, हक होता है उनका, वहाँ के लोगों का हक होता है कि वो पीसफुल प्रोटेस्ट करें। यही तो जमहूरियत होती है, यही तो डेमोक्रेसी होती है। और पीसफुल प्रोटेस्ट के हज़ारों किस्म हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर आप देखिए कि लोग स्याह पट्टियाँ बांध रहे होते हैं, ब्लैक पट्टियाँ बाजू के ऊपर बांधते हैं, ये भी प्रोटेस्ट है। कुछ लोग जो है वो धरना देते हैं, पीसफुल धरना, वो भी प्रोटेस्ट है। कुछ लोग स्ट्राइक करते हैं, वो भी प्रोटेस्ट है। कुछ लोग चीज़ों का बायकॉट करते हैं। ये रिसेंटली हमें, अगर आप ह्यूमन सोसाइटी को देखें ना, इवॉल्व जो हुई है ह्यूमन ह्यूमन सोसाइटी, तो डेमोक्रेसीज भी दुनिया के अंदर इवॉल्व हुई हैं। तो ये नई फॉर्म हमें नज़र आई है। आपने देखा इसराइल और हमास की जंग के बाद बहुत सारे जो बड़े बड़े ग्लोबल ब्रांड्स हैं उनका बायकॉट हो गया, मिडल ईस्ट के अंदर हुआ, यूरोप के अंदर हुआ, उनकी सेल्स ड्रॉप हुई हैं। और वो बायकॉट इसलिए हुआ क्योंकि उनके नैरेटिव जो था वो इसराइल के हक में था, एक तासुर बन गया, तो उनके अगेंस्ट एक वहाँ पर बायकॉट कैंपेन चली और फाइनेंशियली उनको डैमेज हुआ। ये डेमोक्रेसीज के अंदर होता है, इट्स अ पीसफुल प्रोटेस्ट। और यही कुछ बांग्लादेश के अंदर ये जो Boycott indian products है, ये क्या है? ये डेमोक्रेटिक राइट लोग अपना एक्सरसाइज कर रहे हैं। वो लोग जो समझते हैं कि इनके इंटरनल सिस्टम में इंडिया मुदाखलत कर रहा है, उनके पॉलिटिकल सिस्टम में, तो वो अपना राइट एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो इसमें कोई बुरी बात नहीं होती। इसको काउंटर करने का फिर वही इल्मी तरीका होता है कि आप उनसे बात करें, आप उनको काउंटर आर्ग्यूमेंट दें कि देखें साहब, इंडिया हमारे लिए इस वजह से इस वजह से ज़रूरी है, तो इट्स नेसेसरी कि हम उनको अहमियत दें और हम उनकी बात सुनें। ये काउंटर आर्ग्यूमेंट देना भी आपका फ़र्ज़ होता है। लेकिन अगर आप सबको जो आपसे डिसएग्री करते हैं, अगर आप उनको एक्सट्रीमली अजीब व गरीब किस्म के अलकाबात से नवाजना शुरू कर दें कि ये साइबर टेररिस्ट है, ये तो एक्सट्रीमिस्ट है, ये तो पता नहीं क्या है, तो this is not the right way. इससे तो फिर डिस्कशन ही आप ख़त्म कर देंगे ना, तो बात ही नहीं होगी उससे, दुनिया आगे ही नहीं बढ़ेगी। फिर हर कोई एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाना शुरू कर देगा, भाई ये एक्सट्रीमिस्ट है, इसकी बात ही नहीं सुनो, फिर वो डिस्कशन ही ख़त्म हो जाएगी। और जब सोसाइटीज़ के अंदर डिस्कशंस ख़त्म होती हैं तो वहाँ पर फिर एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स के लिए ब्रीडिंग ग्राउंड जन्म लेता है। फिर वहाँ पर नॉन स्टेट एक्टर्स के लिए बहुत ज़्यादा आप उनकी हेल्प कर रहे होते हैं। salah uddin shoaib choudhury साहब बांग्लादेश के बहुत बड़े और सीनियर जर्नलिस्ट हैं और इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त काम भी किया हुआ है, इसमें भी कोई शक नहीं है।
लेकिन पिछले दिनों इन्होंने एक India Out campaign के हवाले से, जो कि pinaki bhattacharya और दीगर बांग्लादेश के जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, वो लीड कर रहे हैं उसको, उनके अगेंस्ट उन्होंने एक बात कही और उसमें उन्होंने अल जजीरा के लिए भी टेरर बेस्ड नेटवर्क और पता नहीं क्या क्या उन्होंने लिखा। तो इस पे BROADER VIEW के अंदर मैंने एक बात की थी कि इनका जो नैरेटिव है वो इंडियन मीडिया के साथ मैच कर रहा है, इंडियन मीडिया के साथ। इंडियन मीडिया के अंदर भी जो बीजेपी सरकार के विरोधी होते हैं वो अपने अपोनेंट्स को टेररिस्टों के साथ लिंक कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर आप देख लीजिए, पाकिस्तान के साथ वो ये कहकर बात नहीं करते कि ये टेररिस्ट हैं। अब 24 करोड़ अवाम का मुल्क है, क्या ये कोई सेंसिबल बात है कि आप अपने पड़ोसी को बिल्कुल कट ऑफ कर दें और आप बोलें कि नहीं ये इनसे बात ही नहीं करनी, ये टेररिस्ट है? Is it a sensible way? आप खुद को आइसोलेट कर रहे हैं रीजन के अंदर ना, ये तो इंडिया के खुद के नेशनल इंटरेस्ट में नहीं है। और इंडिया के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं बहुत बड़ी तादाद में जो चाहते हैं कि मीनिंगफुल डायलॉग्स होने चाहिए और इश्यूज दोनों मुल्कों के रिजॉल्व होने चाहिए। तो BROADER VIEW के अंदर मैंने कहा कि salah uddin shoaib choudhury जो बात कर रहे हैं वो इंडियन मीडिया के नैरेटिव के जैसा नैरेटिव है उनका। अब इस पे उन्होंने आज एक आर्टिकल लिखा है और उसके अंदर उन्होंने अल जजीरा को भी खूब सुना दी और उसके अंदर उन्होंने pinaki bhattacharya को भी बहुत सुना दिया और मुझे भी सुना दिया और उन्होंने हम सबको एंटी इंडिया डिक्लेयर कर दिया अपने तौर पे। उन्होंने लिखा है आज कि anti India elements launch vile propaganda against Blitz. पहली बात तो यह है कि blitz के हवाले से कोई बात ही नहीं हुई, ये तो salah uddin shoaib choudhury साहब के आर्टिकल के ऊपर बात हो रही थी। ये तो blitz तो एक इदारा है भाई, इदारे के ऊपर तो बात ही किसी ने नहीं की, ये तो आपके लिखे हुए आर्टिकल के ऊपर बात हो रही थी ना। इसमें कहते हैं कि recently an anti India YouTube channel named the blank page official released a video said India has activated powerful assets to counter Bangladesh India out campaign, has made a foul attempt of branding Blitz as an asset of India and Israel. It also criticized Blitz for condemning October 7 Hamas pogrom in Israel and for terming Hamas as monsters. अच्छा, ये blitz के लिए मैंने नहीं कहा था, आपके आर्टिकल्स अपने लिखे हुए हैं और उन आर्टिकल्स के अंदर आपने ये कहा हुआ है कि बांग्लादेश को रिकॉग्नाइज करना चाहिए इसराइल को और ये जो हमास वाले हैं ये मॉन्स्टर हैं। हालांकि ये सारी चीज़ें बांग्लादेश के खुद के ऑफिशियल नैरेटिव के अगेंस्ट हैं। बांग्लादेश का जो ऑफिशियल नैरेटिव है वो ये नहीं है, they don't recognise Israel, even Awami League वाले भी they don't recognise Israel. इसी तरह से आप कह रहे हैं हमास वाले मॉन्स्टर हैं, लेकिन मुस्लिम दुनिया का अगर आप ओआईसी को देखें कितना बड़ा हिस्सा है जो कि नहीं मानता इस तरह की चीज़ को, और वो इनको फ्रीडम फाइटर मानते हैं। एर्दोगान की स्टेटमेंट्स देख लीजिए आप हमास के बारे में, और बहुत सारे और मुल्कों की स्टेटमेंट्स हैं, वो इनको रेजिस्टेंस ग्रुप्स मानते हैं जो कि अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं। और दूसरी बात जो आपने मुझे कहा है कि एंटी इंडिया, तो मेरे जो viewers हैं वो जानते हैं, मैं ये चीज़ यहाँ पर हज़ारों मरतबा रिपीट कर चुका हूँ salah uddin shoaib choudhury साहब, कि बीजेपी की इन पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ होने का मतलब ये नहीं कि आप एंटी इंडिया हैं।
एंटी इंडिया, इंडिया एक अरब चालीस करोड़ लोगों का मुल्क है, कोई एक अरब चालीस करोड़ लोगों का एंटी कैसे हो सकता है भाई? मतलब समझने की बात है। मैं अगर आपकी ये थ्योरी मान लूँ ना कि जो मोदी की पॉलिसीज़ और बीजेपी की पॉलिसीज़ के खिलाफ बात करता है तो वो एंटी इंडिया है, तो फिर सारा कांग्रेस पार्टी भी एंटी इंडिया, फिर ममता बनर्जी भी एंटी इंडिया है, फिर ये जो साउथ इंडिया की पार्टियां हैं वो भी एंटी इंडिया है, सारे एंटी इंडिया है फिर तो इंडिया के अंदर। Try to understand this. Modi की फॉरेन पॉलिसी, मोदी की इंटरनल जो पॉलिसी है अपने मुल्क के अगेंस्ट माइनॉरिटीज़ के लिए उसकी जो पॉलिसीज़ हैं, रीजन के हवाले से पाकिस्तान पॉलिसी उसकी जो है, अगर आप इससे एग्री नहीं करते तो it doesn't mean you are anti India. India तो बहुत बड़ा है, मोदी तो छोटा सा हिस्सा है, बहुत सारे मोदी आएंगे जाएंगे, लेकिन इंडिया तो होगा ना अपनी जगह पे। तो ये आपका फैक्चुअली ठीक नहीं है बात कि I am anti India, it's not like that. मैं बीजेपी की पॉलिसीज़ का विरोध करता था, करता हूँ, करता रहूँगा जब तक वो खुद को ठीक नहीं करते। It doesn't mean कि मैं एंटी इंडिया हूँ। आगे आपने अल जजीरा के लिए अफसोस की बात है, आपने लिखा है recently in an interview to Qatari terror broadcast network Al Jazeera endorsing BNP's involvement in India notoriety, Rumina Farhana, International Affairs Secretary of the party, said the people of Bangladesh never liked India's interference in Bangladesh politics. It's now crystal clear that India did everything possible to keep the regime in power since 2014, she alleged. अब देखें, ये जो अल जजीरा है ना, नब्बे से ज़्यादा मुल्कों के अंदर मौजूद है, तीन हज़ार से ज़्यादा लोग इसमें काम करते हैं, दुनिया के सबसे बड़े न्यूज़ आउटलेट्स में से एक है। क्या आपको ये शोभा देता है कि अगर वो आ, कोई स्टोरी करते हैं वहाँ पर जाकर ग्राउंड पे और आप उससे एग्री नहीं करते स्टोरी से, तो आप उनको कह दें कि ये टेरर ब्रॉडकास्ट नेटवर्क है, ये भी टेररिस्ट लोग, सारे लोग इनके तीन हज़ार लोग जो काम करते हैं। मतलब जो कि बंदा अगर आपके जहन से ममासलत नहीं रखता तो उससे फिर आप काउंटर आर्ग्यूमेंट करें, जो प्रोग्राम के शुरू में मैंने बात की, काउंटर आर्ग्यूमेंट करें। ये जो अलकाबात हैं, ये जो लेबलिंग है ना, this is not good. फिर आपने pinaki bhattacharya के लिए भी कहा है कि meanwhile Jamaat Islami has deployed one of its most notorious cyber terrorist. Look at this. अब आपने उसको साइबर टेररिस्ट बना दिया पिनाकी को, just because he has his own ideology, he has his own style of looking at the things. अगर वो समझते हैं कि मेरे मुल्क के अंदर इंटरफेरेंस हो रही है तो ये उनका राइट है कि वो उस पर प्रोटेस्ट करें और पीसफुल प्रोटेस्ट करें और उस पर बात करें। ये हर इंसान का बुनियादी हक होता है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जिसको आप कहते हैं। अगर उनके व्यूज़ आपके ख़िलाफ़ है ना, तो आप उसको साइबर टेररिस्ट नहीं कह सकते। Try to understand this. आप उनके जवाब में काउंटर आर्ग्यूमेंट करें, जो वो बात कर रहे हैं उसके विरुद्ध में आप बात करें और लोगों को बताएं कि वो क्यों ठीक नहीं है। इस तरह हेल्दी डिस्कशंस होती हैं सोसाइटी में। कहते हैं meanwhile Jamaat Islami has deployed one of its most notorious cyber terrorist named Pinaki Bhattacharya in running India out propaganda through his YouTube channel which has over 1.59 million subscribers. This Pinaki, who has been living in exile in France, recently shared a Pakistani YouTube channel's content and spread venom against me and Blitz. Wrong.
आपके आर्टिकल्स के अगेंस्ट हमने काउंटर आर्ग्यूमेंट दिया है, blitz के अगेंस्ट बात नहीं की। आपने जो आर्टिकल्स लिखे हैं उसमें जो बात लिखी है उसका जवाब दिया है। इसको आप विनोम नहीं कह सकते sir, this is not a venom. Please listen again carefully. उसमें मैंने कैटेगोरिकली ये बात की है कि आर्ग्यूमेंट्स का जवाब आर्ग्यूमेंट से होना चाहिए। अगर आप इस तरह से दूसरे बंदे को मतलब कह दें ये साइबर टेररिस्ट है, तो फिर तो बात ही ख़त्म होगी ना, फिर बात कहाँ होगी आगे। जर्नलिज्म के अंदर और हेल्दी सोसाइटीज़ के अंदर डिस्कशंस होती हैं। So in the end again मैं आपको यही कहूँगा कि let's talk about the facts, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप एक अच्छा सा आर्टिकल लिखेंगे जिसमें लोगों को बताएंगे कि आपके व्यूज़ में इंडिया क्यों ज़रूरी है बांग्लादेश के लिए। मैं उस पर भी बात करूंगा। फैक्ट्स बयान करें कि ट्रेड के हवाले से, इकोनॉमी के हवाले से, फॉरेन पॉलिसी के हवाले से क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं इंडिया की जो कि बांग्लादेश के लिए ज़रूरी है, और फिर उसके ऊपर हम बात करेंगे कि आपकी जो आर्ग्यूमेंट्स हैं उनके अंदर कितना वज़न है।